यूपी में 79,000 सिख्षक भरती मामले में योगी सरकार को सुप्रिम कोट से बड़ी रहात मिली है आपको बता दे याचिका पर सुनवाई से इंकार कर दिया है देखे 79,000 सिख्षक भरती मामले पर सुप्रिम कोट ने योगी सरकार को बड़ी रहात दी है सुप्रिम कोट ने बुदवार को हाई कोट के फैसले को चुनौती देने वाली अभ्यरतियों की याचिका पर सुनवाई करने से ही इनकार कर दिया हाला कि कोट ने ये जरूर कहा है कि अभ्यरती हाई कोट जा सकते है सुप्रिम कोट ने याचिका को खारिश करते हुए कहा कि अब देश की हर परिक्षा में आंसर को चैलेंज करने का एक ट्रेंड सब बन गया है जो सही नहीं है फैसले से प्रदेश की योगी सरकार को बड़ी रहात मिली है दरसल इलाबाद हाई कोट की लखनव खंड़ पिट ने 12 जून को सिंगल बेंच के दिये गए फैसले पर रोक लगा दी थी जिसके बाद अभियरती सुप्रिम कोट चले गए तीन जून को दिये गलत प्रशनों को UGC पैनल के समक्ष भेजने की शिफारिश की थी इसके बाद भरती प्रक्रिया के लिए हो रही काउंसिलिंग को रोक लगा दी थी बता दे कि इस से 79,000 सिक्षक भरती को लेकर प्रदेश सरकार काफी उससाहित थी लेकिन कानूनी पचोड़े में फसने से भरती रुखने की बाते कही जा रही थी अब कोट के फैसले से प्रदेश सरकार को रहत मिली है बिर्यो रिपोर्ट, HBN News